नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है electronics corporation of India limited के द्वारा, जिसमें केवल आईटीआई के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट है तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है electronics corporation of India limited के द्वारा, जिसमें अप्रेंटिसशिप के तौर पे आपको नोटिफिकेशन ये देखने को मिल रहा है और इसमें केवल आईटीआई के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाता है इसके बारे में पूरी जानकारी। यदि यहाँ पर ट्रेड की बात करें, किन किन ट्रेडों को इसमें मौका दिया जा रहा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक सीक्वेंस में इन्होंने दे रखा है, जो कि टोटल यहाँ पर दस ट्रेडों का नाम है, जिसमें पहला ट्रेड आपको देखने को मिल जाता है इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन, इसके बाद साथियों यहाँ पर आपको फीटर ट्रेड देखने को मिल जाता है, आर एंड ए सी देखने को मिल जाता है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, मशीनिस्ट ग्राइंडर है, कोपा है, वेल्डर है, पेंटर है। यदि आप इन ट्रेडों में से किसी भी ट्रेड से आपने आईटीआई कंप्लीट कर रखा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर कैटेगरी वाइज आप चेक कर लीजिएगा कि किस कैटेगरी में यहाँ पर कितनी सीट खाली है, उसके अंतर्गत आप चाहें तो फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा आप छोड़ दीजिएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं ट्रेनिंग के दौरान कितना आपको पेमेंट दिया जाएगा, तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इतना मतलब कि एक दो तीन चार पाँच छः सात, जो यहाँ पर टोटल क्रम वाइज यहाँ पर सात ट्रेड दिए गए हैं, इन ट्रेडों को आठ हज़ार पचास रुपये पर मंथ दिया जाएगा। और यहाँ पर आपको कोपा वेल्डर जो ट्रेड आपको देखने को मिल रहा है और पेंटर, इसमें सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा। तो फॉर्म भरने वाले छात्र इस बात को ध्यान रखिएगा। टोटल यहाँ पर सीट की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल सीट आपको चार सौ चौरासी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर उम्र की बात करें, कितने उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई को कर पाएंगे, तो यहाँ पर कम से कम उम्र आपका मांगा गया अठारह साल और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपका जो उम्र होना चाहिए पच्चीस, मतलब कि अठारह से पच्चीस वर्ष के जो छात्र हैं इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जिसमें साथियों जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर छूट देखने को मिल जाता है पाँच साल का, और जो छात्र ओबीसी के अंतर्गत आते हैं उनको तीन साल का छूट देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर बात करते हैं ट्रेनिंग आपको कितने दिनों तक यहाँ पर देना पड़ेगा, तो इसमें मात्र आपको एक साल की ट्रेनिंग देना है, मतलब कि बारह मंथ इसमें आपको ट्रेनिंग देना पड़ेगा। क्वालिफिकेशन की बात किया जाए तो क्वालिफिकेशन इसमें ITI पास मांगा गया है, आईटीआई का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, साथ में आपका ncvt का होना चाहिए, ये भी आप ध्यान रखिएगा। यदि बात करें सिलेक्शन मेथड का, तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें साफ तौर पे लिखा गया है candidates will be selected based on the ITI marks और यहाँ पर मेरिट। कहने का मतलब ये कि यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन होगा इसमें ये मेरिट बेस पे होगा, किसी भी तरह का इसमें आपका एग्जाम नहीं कराया जाएगा। तो फॉर्म भरने वाले छात्र ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो ये जो फॉर्म है कब से कब तक भरा जाएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब तक होगा, ये सारी जानकारी इन्होंने दे रखी है। जैसे कि आप यहाँ पर सी नंबर पे ध्यान से देखिए, इसमें साफ तौर पे लिखा गया document verification will be form सोलह दस दो हज़ार तेईस से इक्कीस दस दो हज़ार तेईस तक ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस चलेगा। और ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है कहाँ पर कराया जाएगा, तो यहाँ पर लोकेशन इन्होंने दे रखा है हैदराबाद में। आपका इस लोकेशन पे आपको जाना पड़ेगा यदि आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो। यदि यहाँ पर जनरल कंडीशन की बात करें तो जनरल कंडीशन में ध्यान रखिएगा, यदि आपने पहले से कहीं भी किसी संस्थान में, चाहे आपने प्राइवेट से या गवर्नमेंट से अप्रेंटिस कर रखा है, तो आप इस फॉर्म को बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने से पहले इन्होंने प्रोसेस के बारे में बता रखी है। तो सबसे पहला जो प्रोसेस है वो आपका पहला स्टेप में यहाँ पर अप्रेंटिसशिप का रजिस्ट्रेशन करने के लिए कहा जा रहा है। तो यदि आपने अप्रेंटिसशिप की रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। और जानकारी आपको नहीं कि कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एक वीडियो का, जहां से मात्र वीडियो क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे एक वीडियो देखकर। इसके बाद यहाँ पर कुछ आपको जानकारी दिया गया, कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी कि फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और अप्लाई करने का तिथि यहाँ पर क्या रखा गया है। तो मैंने एक बार आपको पहले भी इसके बारे में जानकारी दिया था जब फॉर्म इसका भरना स्टार्ट हुआ था पच्चीस नौ दो हज़ार तेईस से, ध्यान रखिएगा इस डेट से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और फॉर्म भरने का जो अंतिम तिथि है वो दस दस दो हज़ार तेईस है। तो इससे पहले आप फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में मैंने आपको जानकारी अभी दिया, जो कि सोलह दस दो हज़ार तेईस से इक्कीस दस दो हज़ार तेईस तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस चलने वाला है। इसके बाद जो इसमें ज्वाइनिंग आपका होगा वो इकतीस दस दो हज़ार तेईस की डेट को होगा। और इसके बाद यहाँ पर जो आपका ट्रेनिंग स्टार्ट होगा वो एक ग्यारह दो हज़ार तेईस से आपका ट्रेनिंग जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह आपको प्रोसेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। यदि आप आईटीआई के छात्र हैं और इस तरह की आपको कोई भी वैकेंसी की जानकारी चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये प्लीज़ आप इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे भी दबाएं और बगल में घंटी वाला आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें। इस तरह की आपको नई नई कोई भी वैकेंसी आती है तो जानकारी आपको मिलती रहेगी।